हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Chayan Mantra पर। तो आज हम आपके लिए हमारी जो सीरीज चल रही थी ब्रह्मोस की, उसका नेक्स्ट सेशन लेकर आए हैं। इस सेशन में जो भी क्वेश्चन हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसको हमारे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, कुछ स्टूडेंटों ने भेजे हैं जो उससे नहीं हो पाए हैं हमारे टेलीग्राम लिंक में। यदि आपके पास भी ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आपसे नहीं हो पा रहा हो तो आप भी हमारे टेलीग्राम लिंक में आसानी से भेज सकते हो। हम उस क्वेश्चन को क्या करेंगे, वहाँ से पिकअप करते हैं। वहाँ से पिकअप करने के बाद उसको शॉर्ट से शॉर्ट माध्यम से और बिल्कुल बेसिक तरीके से हम इस सीरीज में लेकर आते हैं और आप लोगों को बताते हैं। यदि आप लोगों के पास कोई ऐसा क्वेश्चन है जो नहीं हो रहा हो, आप उसको भेज सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आप सभी की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, मस्त चल रही होगी और ज़बरदस्त चल रही होगी। आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलते हैं अपने सीरीज़ पर। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हमारी टीम हर बार कुछ ना कुछ लेकर आती है शायरी मोटिवेशन के, लेकिन आज शायद हमारी टीम भूल गई है, नहीं लेकर आई है। तो आज हम सीधे अपने टॉपिक पर चलते हैं। बस मैं इतना कहूँगा, अपनी पढ़ाई अच्छे से रखना, क्योंकि आप लोगों को जैसे मैंने पिछली क्लास में बताया है कि इसी नवंबर में, नवंबर के लास्ट में दिल्ली कांस्टेबल के पेपर शुरू हो जाएंगे, मतलब ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे। आप उसकी तैयारी रखिए, पहले अटेम्प्ट में आप लोग को करना है। यदि आप पहला अटेम्प्ट पे नहीं कर पाए तो आप लोगों को कम से कम दो से तीन साल का वेट करना पड़ जाएगा। तो आप लोग को वेट बिल्कुल नहीं करना है, इसलिए कह रहा हूँ कि अच्छी तैयारी रखिए, अपना फिजिकल भी अच्छा रखिए और रिटर्न भी अच्छा रखिए, ताकि आप पहले ही अटेम्प्ट में उतना सिलेक्शन पा लें और आगे बढ़ते चले। उसके बाद जब कभी फॉर्म आएंगे, चाहे SSC के आए या CGL में किसी के भी आए, आप उसको तब डाल लेना, लेकिन इस बार आप अपनी जॉब प्राप्त कर लेना। ठीक है, चलते हैं अपनी सीरीज पर। तो हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, वह बड़ी से बड़ी संख्या याद करें जो 228, 282 और 288 को पूर्णतः विभाजित करे। सही है, क्वेश्चन अच्छा है। तो सबसे पहले हम अपना पेन पेन चेंज कर लेते हैं। तो देखो, इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके बताऊंगा, दोनों में से जो सा आपको सुटेबल हो, जो सा आपको अच्छा लगे वो करना। दोनों ही आसान है, हार्ड नहीं है। ठीक है, अब देखो इसमें जो संख्या दी गई है कितनी दी गई है, एक दो सौ अट्ठाईस दी गई है, ठीक है, उसके बाद दो सौ बयासी, ठीक है, उसके बाद दो सौ अट्ठासी, ठीक है, ये तीन संख्याएं दी गई हैं। इसमें क्या पूछा गया है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जो 228, दो और दो सौ अट्ठासी को पूर्णतः विभाजित कर दें, मतलब इन तीनों को पूर्णतः विभाजित कर दे, ऐसी संख्या हमें बतानी है। अब देखो सबसे पहले हम इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या काम करेंगे, इनको आपस में घटा या तो इनका सीधा सीधा भाग दो, या दो सौ अठा दो सौ अट्ठासी का दो सौ बयासी में भाग दो, लेकिन उससे क्या होगा, थोड़ा लंबा हो जाएगा, थोड़ा आसान करते हैं इसको। हम क्या करेंगे इसमें, इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर कितना है, तो सबसे पहले देखेंगे हम दो सौ अट्ठाईस को इसमें से घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे बारह आ जाएगा, यहाँ से क्योंकि दो से आठ तो नहीं जा पाएगा, तो यहाँ से क्या आठ में से हमने दस ले आई, बारह हो गए, बारह में से आठ गए, कितने बचेंगे, चार बचे। यहाँ पे कितने बचे हमारे पास, सात बचे। फिर यहाँ पे दो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच, और दो से दो कट जाएगा, तो यानी इन दोनों का जो अंतर आया वो कितना आ गया, चौवन आ गया। इन दोनों का अंतर चौवन आ गया। अब क्या काम करेंगे, इन दोनों का अंतर लेंगे। अब हमने इन दोनों का अंतर लिया, जब इन दोनों का अंतर लेंगे दो सौ अट्ठासी में से दो सौ, मतलब बड़ी संख्या में से हमें छोटी संख्या घटानी होती है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, छः आ जाएगा। ये हो गया। अब क्या काम करेंगे, अब इन दोनों का अंतर लो, यानी दो सौ अट्ठासी में से अब दो सौ अट्ठाईस घटाने हैं। अब देखो दो सौ अट्ठासी दिया गया है, इसमें से हमें कितना घटा रहे हैं, दो सौ अट्ठाईस घटाने हैं, ठीक है, कोई नहीं। यहाँ से कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब बाईस में से अट्ठाईस गए, कितने, छः साठ बचेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, इन दोनों का अंतर साठ आ गया, ठीक है। तो अब हमने क्या काम किया, इसको आपस में से घटा लिया। अब हमें क्या वो संख्या ढूंढनी है इन तीनों में से बड़ी से बड़ी जो इन तीनों को काट दे। क्या ये साठ संख्या इन दोनों को काट देगी? नहीं काट पाएगी, क्योंकि साठ बड़ी है, यहाँ पे छह छोटी है और चौवन भी छोटा है। क्या चौवन काट पाएगा? नहीं काट पाएगा, क्योंकि साठ को कोशिश करेगा काटने की लेकिन पूरा पूरा नहीं जाएगा, लेकिन छह तो छोटी है। क्या छह इन तीनों को काट पाएगी? बिल्कुल, छह चौवन को भी काट पाएगी, छह को भी काट पाएगी और साठ को भी काट पाएगी। इसका मतलब क्या है, वो बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी, चौवन, ये छह हो गई। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, डी हो जाएगा, ठीक है। या दूसरा तरीका, इनको आपस में भाग देना शुरू कर दो। छह का हम चौवन में भाग देंगे, जो हम यहाँ पे काम कर रहे थे बड़ा वाला, क्योंकि यहाँ पे बड़ी संख्या होती है तो बड़ी संख्या को भाग देना हार्ड होता है, छोटी को आसान होता है। तो कितना छः निम कितना हो गया, चौवन आ गया। इसका मतलब छः से पूरा पूरा हो कट गया। अब छः से साठ को करके देख लो तो छः साठ को भी पूरा काट देगी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, छः आ जाएगा। अब देखो ये तो हो गया एक तरीका। अब यदि हम दूसरे तरीके की बात करें, दूसरा तरीका कैसे करोगे, वन मिनट, दूसरा तरीका कैसे करोगे, तो देखो एक तरीका तो ये हुआ, दूसरा तरीका देखो, हमारे पास संख्या कितनी दी गई है, एक तो दो सौ अट्ठाईस दी गई है, ठीक है, दो सौ बयासी दी गई है, ठीक है, दो सौ अट्ठासी दी गई है, ठीक है। अब सबसे पहले देखो हमें वो संख्या ज्ञात करनी है छोटी छोटी बड़ी से बड़ी जो इन तीनों को काट ले। हमने तीन लिया, क्या तीन इन तीनों संख्या को काट पाएगी? अब तीन का क्या रूल होता है, तीन का ये रूल होता है कि अंकों का योग तीन से कट जाए तो संख्या तीन से कट जाती है, ठीक है। देखते हैं आठ दो दस दो बारह, ये तीन से कट जाएगी, ठीक है। आठ दो दस दो बारह तीन से कट जाएगी, ठीक है। आठ और आठ कितने हो गए, सोलह, और दो कितने हो गए, सोलह और दो अट्ठारह, ये भी तीन से कट जाएगी। इसका मतलब तीन आंसर इसका हो सकता था, बिल्कुल ठीक है। अब चार से कट जाएगी, ये कट जाएगी चार से, लास्ट की दो संख्या चार से कट गई तो पूरी संख्या चार से कट जाएगी, अट्ठाईस चार से कट जाएगा, बयासी चार से नहीं कटेगा तो ये नहीं हो सकता, पाँच से कोई से नहीं कटेगी, नहीं हो सकता, छः ये तीनों को काट देगी तो छः भी इसका हो सकता है। लेकिन अब इन दोनों में देखो बड़ी कौन सी है, तीन और छः में, तो तीन और छः में बड़ी कौन सी है, तो छः, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, छः इसका करेक्ट हो जाएगा। एक तरीका इसका ये था, ठीक है। दोनों में से जो सा आपको अच्छा लगे आप उस तरीके को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो हमारे पास ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, एक्स और वाई की आयु छः अनुपात पाँच के अनुपात में है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, और उनकी कुल उम्र चवालीस वर्ष है, तो आठ वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अब देखो इसमें क्या बोला गया है, एक्स दिया गया और वाई, इनकी आयु का जो अनुपात दे रखा है कितना दे रखा है, छः अनुपात पाँच दे रखा है। दोनों की आयु है, उनका रेशो कितना दिया गया, छः अनुपात पाँच दे दिया गया, लेकिन इन दोनों का योग कितना दे रखा है, चवालीस दे रखा है, तो इन दोनों का योग कितना है, तो यानी छः और पाँच कितना हो गया, ग्यारह, तो ग्यारह यूनिट, ग्यारह यूनिट का मान कितना दे रखा है इसने, चवालीस दे रखा है, तो एक यूनिट का मान कितना हो गया, एक यूनिट का मान हो गया चार। जब एक यूनिट का मान हमारे पास चार हो गया, ठीक है, एक यूनिट का मान चार हो गया, तो छह यूनिट का मान कितना हो जाएगा, इसमें चार का मल्टीपल कितना आ गया, चौबीस, इसका कितना आ जाएगा, पाँच चौक बीस, इतना आ गया। इसका मतलब क्या है, ये उनका रेशो निकल के आ गया, उनका रेशो निकल के आ गया कि उसकी उम्र कितनी है, एक्स की चौबीस है और वाई की कितनी उम्र दे रखी है, बीस दे रखी है। लेकिन उसने क्या पूछा है, आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा। अब खुद देखो, वर्तमान में इसकी आयु कितनी है, चौबीस, तो आठ वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, तो चौबीस में आठ जोड़ दो, कितना आ गया, आठ चौक, ये चौबीस है, इसमें आठ जोड़ा कितना आ गया, बत्तीस आ गया अनुपात। बीस में आठ जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। अब ये किससे कट रहे हैं, काट के देख लो, दो से कट, सॉरी चार से कट रहा है, चार अट्ठे बत्तीस, चार से कट रहा है, चार सत्ते अट्ठाईस, तो आठ रेशो कितना आ गया, सात। तो आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, आठ रेशो यानी आठ अनुपात सात इसका आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर कौन सा हो गया इसका, डी इसका करेक्ट हो जाएगा। सिंपल था, जैसे इसने पूछा वैसे किया। उनकी आयु का अनुपात दिया हुआ था, और इन दोनों का योग चवालीस दिया हुआ था, तो एक की एक यूनिट का मान कितना आ गया चार, तो छह यूनिट का मान कितना हो गया चौबीस, पांच यूनिट का मान कितना हो गया बीस। तो इनकी वर्तमान आयु आ गई। वर्तमान में एक्स चौबीस साल का है और वाई कितने साल का है, बीस साल का है। तो आठ वर्ष बाद कितना पूछेंगे, चौबीस आठ वर्ष बाद बत्तीस का हो जाएगा, बीस आठ वर्ष बाद अट्ठाईस का हो जाएगा। इनका हमने रेशो निकाल दिया। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखो टाइम और वर्क से क्वेश्चन पूछा हुआ है। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है इसमें, ए और बी क्रम से एक कार्य को बारह दिनों में और बीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। वे छह दिन तक एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। ठीक है, शेष कार्य सी द्वारा बारह दिन में पूरा कर लिया जाता है। बी और सी एक साथ मिलकर उस कार्य का दो बटा तीन भाग कितने दिनों में पूरा करेंगे। अब देखो इसमें क्या है, तीन मेंबर दे रखे हैं, उनमें क्या है, ए और बी पहले काम करते हैं, एक साथ काम स्टार्ट करते हैं। जब वो एक साथ काम स्टार्ट करते हैं तो उन्होंने कितने दिन तक एक साथ काम किया, तो बारह दिन तक, सॉरी छः दिन तक एक साथ काम किया, क्योंकि वो क्या बोल रहे हैं, छः दिन के बाद, छः दिन तक एक साथ काम करते हैं और शेष कार्य सी करता है। यानी छः दिन तक उन्होंने एक साथ काम किया, दोनों के दोनों चले जाते हैं। जो शेष काम बचता है उसको करने के लिए कौन आता है, सी आता है। अब सी उस शेष काम को कितने दिन में कर रहा है, बारह दिन में कर रहे हैं। तो उसने पूछा है कि बी और सी उस काम को मिलकर, यानी उस काम का दो बटा तीन भाग कितने दिन में करेंगे। अब देखो ए कितने दिन में कर रहा है, ए बारह दिन में कर रहा है। बी कितने दिन में कर रहा है, बी कितने दिन में कर रहा है, इसको बीस दिन में कर रहा है। दोनों को हमने एलसीएम लिया, कितना आ गया, साठ आ गया। बारह पंजे साठ और बीस तिया साठ। तो हमारे पास टोटल काम कितना है, साठ काम है हमारे पास टोटल। बी एक दिन में तीन काम कर रहा है, ए एक दिन में पांच काम कर रहा है। तो दोनों को जो हम मिलाएंगे, यानी ए प्लस बी, दोनों को हमने एक साथ काम करने के लिए बोला, तो दोनों एक दिन में कितना काम करेंगे, पांच और तीन कितना हो गया, आठ। तो ए और बी दोनों जब एक साथ काम करते हैं वो एक दिन में आठ काम खत्म कर लेते हैं। और उन्होंने कितने दिन तक, छह दिन तक एक साथ काम किया था, एक दिन में आठ काम खत्म हो रहे हैं, तो छह दिन में कितना काम खत्म हो रहा होगा, आठ छिंग अड़तालीस। तो अड़तालीस काम इन्होंने क्या काम कर दिया, खत्म कर दिया। जब उन्होंने काम को छोड़ा था, जब उन्होंने काम को छोड़ा था वे अपना अड़तालीस काम पूरा कर लिया था उन्होंने। अब काम कितना बचा, टोटल काम कितना था, साठ है। अब काम कितना बचा, तो काम बचा हमारे पास बारह। तो काम बचा हमारे पास बारह। अब ये जो बारह काम है, इस काम को कौन कर रहा है, सी कर रहा है। कितने दिनों में कर रहा है, बारह काम बारह दिनों में। इसका मतलब क्या हुआ, काम कितना बचा है, बारह। और बारह काम सी ने कितने दिन में खत्म किया, बारह दिन में काम खत्म किया। इसका मतलब क्या हुआ, सी एक दिन में कितना काम कर रहा था, एक ही काम तो कर रहा था, तो कितना के सी का एक दिन का काम निकालें तो बारह बटे बारह, तो इसका एक दिन का काम कितना है, एक। अब सी का एक दिन का काम कितना हो गया, एक हो गया, क्योंकि वो बारह दिन में बारह काम खत्म कर रहा है। एक दिन में एक, दो दिन में दो, दस दिन में दस, तो बारह दिन में कितना हो गए, बारह हो गए। ठीक है, अब इसने क्या बोला, यहाँ से बोला बी और सी एक साथ काम, एक साथ काम करें, तो बी एक दिन में कितना काम कर रहा है, तीन, और सी एक दिन में कितना काम कर रहा है, एक। तो बी और सी यदि दोनों को हम मिलाएंगे तो एक दिन में कितना काम करेंगे, तीन और एक कितना हो गया, चार। तो एक दिन में चार काम कर रहे हैं। टोटल काम कितना है हमारे पास, साठ, और साठ का दो बटा साठ का दो बटा तीन काम करना है। इसका मतलब क्या हुआ, तीन दूनी छह, कितना, चालीस काम करना है उनको। कितने दिन में करना है, चालीस काम करना है, लेकिन एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, चार काम। ठीक है, तो टोटल काम बटे एक दिन का काम कितना आ गया, दस दिन। तो दोनों उस काम को कितने दिन में करेंगे, दस दिन में पूरा कर लेंगे। तो राइट आंसर क्या हो गया इसका, ए हो गया। कुछ नहीं था, जैसे हमने क्वेश्चन ने, कैसे क्वेश्चन ने बोला हमने वैसे वैसे किया। ए बारह दिन में कर रहे हैं, बी कितने दिन में कर रहे हैं, बीस दिन में। दोनों का काम एक दिन का पाँच आ गया, एक दिन का बी का कितना आ गया, तीन आ गया। दोनों का एक दिन का काम आठ आ गया, तो दोनों ने छह दिन तक काम किया, तो टोटल काम कितना हो गया, अड़तालीस हो गया। तो साठ काम था, अड़तालीस हो गया, बचा कितना, बारह। अब बारह काम सी ने कितने दिन में किया, बारह दिन में, इसका मतलब उसका एक दिन का काम कितना हो गया, एक। बी के एक दिन का काम तीन है, सी के एक दिन का काम एक है, तो दोनों एक साथ मिलकर काम करेंगे, एक दिन में कितना काम हो जाएगा, चार काम हो जाएगा। टोटल काम कितना है, साठ, और उनको काम कितना करना है, साठ का दो बटा तीन करना है, यानी चालीस काम करना है। अब ये चालीस काम उसको कितने दिन में हो गया, दस दिन में, क्योंकि वे एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, चार काम कर रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखो इस वाले क्वेश्चन में, इसमें क्या बोला जा रहा है, यदि ए की ऊंचाई बी की तुलना में चालीस परसेंट कम है तो बी की ऊंचाई ए की तुलना में कितने परसेंट कम है। अब इस टाइप के क्वेश्चन मैंने आप लोगों को पीछे कराए थे, उसमें क्या था, चालीस परसेंट कम है, तो मैंने बोला था जितना परसेंट दिया है वो और उसका कम नीचे लिख दो, तो हमेशा सौ में से कम होता है, तो कितना बचेगा, साठ। और परसेंटेज निकालने के लिए सौ से मल्टीपल कर लो, तो कितना आ गया, हो गया हमारा क्वेश्चन। एक जीरो से एक जीरो कट गई, ठीक है, या इधर से जीरो काट लो, यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कट गई, ठीक है, दो दूनी चार, दो तीन छः, तो इसका मल्टीपल क्या कितना आ गया, दो सौ बटे तीन, और दो सौ का तीन में भाग देंगे कितना आ जाएगा, तीन छिंग अठारह, तीन छिंग अठारह, पॉइंट सिक्स सिक्स चलता रहेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बी करेक्ट हो जाएगा। इसका एक तरीका तो ये था, यही बेस्ट है वैसे देखा जाए, वरना दूसरा तरीका भी अगर करना चाहो, एक तरफ ए दिया गया है, एक तरफ बी दिया गया है। अब क्या बोला, ए की ऊंचाई बी की तुलना में चालीस परसेंट कम है, तो चालीस परसेंट कम किसकी है, इसकी है ना, तो चालीस परसेंट कम यदि इसकी सौ है तो इसकी कितनी हो गई, चालीस हो गई। तो कितनी कम है भाई, चालीस कम है, ये तो है चालीस परसेंट कम है, तो ये कितनी हो जाएगी, साठ हो जाएगी। तो कितनी कम है, साठ, चालीस कम है ना, इन दोनों का अंतर कितना आ गया, चालीस। कितने में से कम है, साठ में से। परसेंटेज किससे निकाल लिया, हंड्रेड से निकाल लिया, तो वही चीज़ वहाँ पे आ जाती है। ठीक है, तो वही तरीका बेस्ट है। आगे चलते हैं।
अब ये भी क्वेश्चन अच्छा है, इसमें क्या बोला गया है, आरोही क्रम में ली गई छह क्रमागत सम संख्याओं का औसत 107 है, अंतिम तीन संख्याओं का औसत ज्ञात करो। तो सबसे पहले इसमें एक चीज देख लो, क्रमागत सम संख्या बोली गई है। यदि मैंने आपके सामने लिखा दो और चार, दोनों सम संख्याएं हैं, मैंने बोला कि इन दोनों का औसत क्या होगा, तो हमेशा ध्यान रखो औसत कैसे निकालते हैं। इन दोनों का योग कितना आ गया, छह, इन दोनों का योग कितना आ गया, छह, और कितने डिजिट है, दो, तो दो से भाग दे दिया, कितना आ गया, तीन। ठीक है, फिर मैंने लिखा दो चार आठ, अब इसका कैसे निकालोगे, छह और आठ कितने हो गए, छह और आठ हो गए हमारे पास चौदह, सॉरी दो चार छह आएगा यहाँ पे, अगली सम संख्या छह, तो दो चार छह कितना आ गए, इनका योग बारह, बारह आ गया। टोटल कितने डिजिट है, तीन, तो कितना आ गया उससे चार, तो ये चार आ गया। तो इसमें एक चीज ध्यान रखना, क्या चीज ध्यान रखनी है आप लोगों को, जब भी आपसे औसत पूछा जाए, औसत पूछा जाए तो इसका तीन है, इसका चार है, तो हमेशा ध्यान देना इसकी जो बीच वाली संख्या होती है ना औसत वो ही आता है। यहाँ पे बीच में क्या है, तीन है जो कि नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे बीच में क्या है, चार है। यदि दो चार छः आठ होता तो मैं पूछूं इसका औसत क्या है, तो दो इधर होगी दो इधर, इनके बीच में क्या हो गया, इनके बीच में पांच, तो इसका औसत पांच आता, इसका औसत पांच होता। इसका मतलब क्या होता है, औसत वही संख्या होती है, दोनों तरफ बराबर संख्या हो जाए तो बीच वाली संख्या उसका औसत हो जाती है। ठीक है, यदि दोनों तरफ बराबर हो रही है तो बीच वाली संख्या औसत, यदि बीच में कोई संख्या बच रही है फिर भी दोनों तरफ बराबर तो बीच वाली संख्या ही उसका औसत माना जाता है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन में यदि आप वैसे भी करना चाहते हो तो वैसे भी कर सकते हो। कैसे, छह क्रमागत संख्या दी गई, यदि ए तो ए प्लस दो, ए प्लस फोर, इनका योग छह बार जाएगा, छह बार इनको लिखा जाएगा, उसके बाद क्या होगा, इन सभी को जोड़ोगे बराबर छह बटे छह बराबर एक सौ सात आता। फिर क्या होता, थोड़ा लंबा हो जाता, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना, हमें कैसे करना है, वह उन्होंने बोला एक सौ सात, एक सौ सात, ये क्या है, एक सौ सात उन संख्याओं का औसत है, और टोटल संख्या कितनी है, छह दे रखी है। ध्यान देना, एक सौ सात विषम आ रही है संख्या, एक सौ सात विषम है, लेकिन सम का पूछा गया, इसका मतलब क्या है, तीन संख्या इधर होगी, तीन संख्या इधर होगी। अब कैसे, एक सौ आठ, एक सौ दस और एक सौ बारह, ठीक है, एक सौ छह, एक सौ चार और एक सौ दो, ठीक है। अब ये देखो हमारी ये तीन संख्या, ये भी सम है और ये भी सम है, तो ये जो छह संख्या हो गई, इन छह संख्याओं का औसत कितना दे रखा है, 107 दे रखा है। अब इनको तुम जोड़ोगे, जोड़ने के बाद छह से डिवाइड करोगे तो 107 ही आएगा, बात सही है ना। अब वे छह संख्या कौन सी है, 102, 104, 106, 108, 110, 112। अब इनका औसत कितना दे रखा है, 107 दे रखा है। अब उसने पूछा क्या है, उसने पूछा अंतिम तीन संख्याओं का औसत निकालो। अब अंतिम जो तीन संख्या दी गई है उनका औसत कैसे निकालोगे भाई, ये रही अंतिम तीन संख्या। अब इनका औसत कौन सा होगा, इनका औसत तो वही होगा ना जो बीच में होगा, तो एक इधर होगी एक इधर होगी, यानी इनका औसत कितना हो जाएगा 110। ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्योंकि अभी मैंने आप लोगों को पीछे ही बताया था, हमेशा बीच वाली संख्या क्या होती है, औसत ही होती है। तो यदि आप लोगों से पूछा जाता कि प्रथम तीन संख्याओं का औसत तो फिर 104 होता, 104 होता। आपसे पूछा जा सकता था कि पहली संख्या कौन सी है तो 102 होता। आपसे पूछा जाता अंतिम संख्या कौन सी है तो 112 होता, बस ये। लेकिन इसने पूछा क्या, अंतिम तीन संख्याओं का औसत, तो क्या आ गया 110। बस ये। आगे चलते हैं। अब देखो ये भी टाइम और वर्क से क्वेश्चन दिया गया है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्या पूछा जा रहा है इसमें, ए बी और सी की आयु का योग छियासठ वर्ष है, ठीक है। ये टाइम और वर्क से नहीं है, किससे दे दिया गया, एवरेज से दिया हुआ है। ए की आयु तथा बी और सी की संयुक्त आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः है। बी की आयु तथा ए और सी की संयुक्त आयु का अनुपात चार अनुपात सात है, तो सी की आयु वर्षों में क्या होगी। अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो इसमें क्या बोला है, ए इनमें तीन मेंबर दिए गए हैं, क्या बोला जा रहा है कि A plus B plus C, इन तीनों का जो योग है, इन तीनों की आयु का जो योग है वो कितना दे रखा है, छियासठ वर्ष दे रखा है। सबसे पहले वो लिखा हमने, तो क्या लिखा है, A plus B plus C, इनकी आयु का योग कितना दे रखा है, छियासठ वर्ष दे रखा है। यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर क्या बोला है इसने, ए की आयु तथा बी और सी की संयुक्त आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः है। अब देखो इसने क्या बोला है, ए की आयु, ए की आयु तथा बी और सी, यानी बी और सी एक साथ दे दिए हैं, बी प्लस सी, इनकी आयु का जो अनुपात है वो कितना दे रखा है, पाँच अनुपात छः, इनका अनुपात दे रखा है पाँच अनुपात छः। अब इसमें क्या दे दिया, छः दे दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखा जाए हमारा क्वेश्चन यहाँ से भी हो जाएगा, लेकिन इन्होंने एक स्टेप आगे और दिया गया है, ठीक है। क्या बोला गया है, बी की आयु, अब फिर इसने क्या ले लिया, यहाँ पे बी ले लिया, ठीक है। बी की आयु का अनुपात ए और सी के संयुक्त अनुपात है, तो कितना दे रखा है, चार अनुपात सात दे रखा है, ये ले लिया। या तो ये ले लो पोर्शन या ये ले लो पोर्शन, दोनों में से कोई सा ले लो। उसमें सी की आयु का अनुपात पूछा है। अब देखो हमें अच्छी तरह से दिख रहा है यहाँ पर, कि A plus B plus C इन तीनों का योग कितना दे रखा है, छियासठ दे रखा है। तो A plus B plus C तो इनका योग कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। तो ये तो इसका अधिक कितना दे रखा है, पाँच दे रखा है, और इन दोनों का योग कितना दे रखा है, छः दे रखा है। तो ये यूनिट किसके बराबर दे रखी है, ये यूनिट दे रखी है छियासठ के बराबर। तो कितना हो गया, ग्यारह यूनिट का मान कितना हो जाएगा, छियासठ। तो एक यूनिट का मान कितना हो गया, एक यूनिट का मान हो गया हमारे पास छः, एक यूनिट का मान हमारे पास छः हो गया। अब इसने पूछा क्या है, तो सी की आयु वर्षों में क्या होगी, हमें सी की आयु का मान निकालना है। तो एक यूनिट का मान छः दे रखा है, अब हमें सी की आयु का मान निकालना है। सी का आयु का कैसे निकालोगे, अब तुम देखो ए का मान कितना दे रखा है, पांच दे रखा है, और ए और सी का मान कितना दे रखा है, सात दे रखा है। तो यदि ए का मान पांच है तो सी का मान कितना हो जाएगा, दो होगा, तभी तो मान कितना आएगा इसका, सात आएगा। तो एक यूनिट का मान कितना दे रखा है, छह, तो दो यूनिट का मान कितना हो जाएगा, बारह। इसका मतलब क्या है, सी की आयु क्या होगी, सी की आयु बारह हो जाएगी, क्योंकि सी का मान दो दे रखा है। यहाँ से भी सी का मान आ जाएगा और यहाँ से भी आ जाएगा। बी का मान कितना दे रखा है, चार, और इन दोनों का मान कितना दे रखा है, छह। यदि इसका चार है तो इसका दो होगा, तभी तो छह होगा। तो यहाँ से ले लो, यहाँ से ले लो, तो सी का जो आयु आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, बारह, यानी इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलते हैं। तो हमारे क्वेश्चन यहीं तक थे। आप लोगों को हमारी क्लास कैसे लगी ज़रूर बताना। यदि आप लोगों के पास ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आपसे नहीं हो पा रहा हो तो हमारे टेलीग्राम लिंक में डाल दो, हम वहाँ से उसको पिकअप करके आसान शब्दों में यहाँ पे आप लोगों को हम बताएंगे, लेकिन अपनी तैयारी अच्छे से करना, ठीक है। और ये चीज़ करना बिल्कुल मत भूलना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। और यहाँ पे बेल आइकन मत भूलना, शेयर का बटन नहीं है वो मैं डाल देता हूँ, मत भूलना उसको करना। ये मेरे लिए, आप लोगों ने मुझे देखा सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आप सभी से विदा लेता हूँ, thank you.